हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ Sanya Gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हमारे Purple Heart Plant की जो लीव्स होती हैं वो ग्रीन क्यों हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसका रीज़न भी बताने वाली हूँ और इसका हम किस तरह से इसको सही कर सकते हैं ये भी बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी न्यू वीडियोज़ डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। तो फ्रेंड्स, पर्पल हार्ट का जो प्लांट होता है वो उसकी जो लीव्स होती हैं वो इस तरह से डार्क पर्पल कलर की होती हैं और इस पे पिंक कलर के फ्लावर्स निकलते हैं हार्ट शेप में, इसलिए इसे पर्पल हार्ट का प्लांट कहा जाता है। और ये अपनी लीव्स की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस है। इसकी जो लीव्स है वो इस तरह से ये देखिए पर्पल कलर की होती हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हमारे प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं वो ग्रीन होने लगती हैं। जैसे ये देखिए, ये जो मेरे प्लांट्स की लीफ है वो थोड़ी-थोड़ी इस तरह से ग्रीन हो रही है। तो चलिए जानते हैं कि इसका क्या रीज़न हो सकता है। फ्रेंड्स, फर्स्ट तो जब आपके प्लांट्स की लीव्स न्यू न्यू निकलती हैं तो वो थोड़ी सी ग्रीन रहती हैं, तो ये फ़िलहाल कोई कारण नहीं है, फिर ये धीरे-धीरे अपने आप पर्पल कलर की हो जाएंगी। लेकिन सबसे बड़ा कारण इसका ये है, इसकी पत्तियों का ग्रीन होने का, इसको अच्छे से सनलाइट ना मिलना। पर्पल हार्ट का जो प्लांट होता है इसे सेमी शेड में रखना चाहिए, मतलब कि ऐसी जगह रखें जहां पर मॉर्निंग की कम से कम तीन से चार घंटे की धूप इसे मिले। बहुत से लोग इसको बिल्कुल शेडी एरिया में रख देते हैं कि शेडी एरिया का प्लांट है, लेकिन ये शेडी एरिया का प्लांट है, लेकिन ऐसी जगह रखना है जहां पर इसे तीन से चार घंटे की मॉर्निंग की धूप मिले। अगर आपके प्लांट को मॉर्निंग की धूप नहीं मिलेगी तो ये अच्छे से फ्लावरिंग भी नहीं करेगा और इसके प्लांट की जो लीव्स होती हैं वो धीरे-धीरे ग्रीन होने लगती हैं। फ्रेंड्स, ये तो ध्यान देना ही है कि हमारा जो प्लांट है वो सनलाइट में रहे, लेकिन बहुत ज़्यादा बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है। अगर आपका प्लांट जो है वो डायरेक्ट सनलाइट में रहेगा तो आपके प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं उसका जो टिप होता है वो इस तरह से ब्राउन होने लगेगा और आपका जो प्लांट है वो धीरे-धीरे ख़राब हो जाएगा। तो आप इसे सेमी शेड में रखिएगा जहाँ पर मॉर्निंग की तीन से चार घंटे की धूप मिले, या फिर किसी ट्री के नीचे जहाँ पर इसके छनके धूप मिले, तब इस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग भी होगी और आपको जो प्लांट है वो भी बिल्कुल पर्पल कलर में रहेगा। फ्रेंड्स, ये देखिए जो नीचे की जो लीव्स होती हैं वहाँ पर धूप सही से नहीं पहुँच पाता है, इस वजह से देखिए ये जो लीव्स होती हैं वो ग्रीन होती हैं। लेकिन जब इन प्लांट्स को अच्छे से धूप मिलेगी, मतलब मॉर्निंग की अच्छे से धूप मिलेगी, तब इनकी जो लीव्स होती हैं वो पर्पल कलर की फिर से होने लगती हैं। और ये बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट है, आप इसको छोटी सी कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और ये इसको आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और पॉट में भी लगा सकते हैं। और ये बहुत ही कम केयर मांगता है और इस प्लांट को बहुत ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं होती है, बस थोड़ी सी आप केयर करेंगे ये प्लांट बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाएगा।
फ्रेंड्स, इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो सिर्फ मॉर्निंग में खिलते हैं और तीन चार घंटे के बाद इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो अपने आप बंद हो जाते हैं। तो बस आप इसके सनलाइट की और थोड़े से बस इसको पानी का ध्यान देना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब हम ओवर वाटरिंग कर देंगे तो भी हमारा जो प्लांट है वो ख़राब होने लगेगा। आपको ये भी ध्यान देना है कि इसमें ओवर वाटरिंग ना हो, क्योंकि ओवर वाटरिंग होने पर भी आपका जो ये प्लांट है वो ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए आपको ध्यान देना है कि आपके प्लांट में ओवर वाटरिंग ना हो, लेकिन इसके सॉइल में हमेशा थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहे, तभी ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। तो फ्रेंड्स, इन बातों को ध्यान में रखकर अगर हम अपने Purple Heart Plant की केयर करेंगे तो हमारे प्लांट की जो लीव्स है वो ग्रीन भी नहीं होंगी और उस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.